सो, नमस्कार दोस्तों, आज के video में मैं आपको WhatsApp के दो नए अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। सो video को प्लीज़ लास्ट तक देखिए। तो चलिए मैं अपने WhatsApp को यहां से ओपन कर लेता हूं और ओपन करने के बाद जो WhatsApp में न्यू अपडेट आया हुआ है वही मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए यहाँ से कोने पे थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा और कोने पे थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सेटिंग का, तो हम यहाँ से सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। और दोस्तों ये नया अपडेट आया हुआ है, मैं कोई पुराना अपडेट आपको नहीं बता रहा हूँ, ये अभी अभी अपडेट आया हुआ है। इसके बाद आप यहाँ से स्टोरेज एंड डाटा पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे और नीचे में जो एक ऑप्शन है देखिए फ़ोटो अपलोड क्वालिटी, ये WhatsApp ने न्यू अपडेट किया हुआ है अभी। तो चलिए मैं इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ और देखता हूँ इसमें क्या फैसिलिटी दिया है मैं WhatsApp ने। तो चलिए हम इसे यहाँ से क्लिक कर लिए और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है तीन option, auto recommended, best quality, best quality और डाटा सेवर। अगर आप कोई भी फ़ोटो वीडियो किसी को सेंड करते हैं और चाहते हैं कि वो लो क्वालिटी में जाए, डाटा बचाना चाहते हैं, तो आप यहाँ से डाटा सेवर पे कर देंगे तो जो वीडियो का क्वालिटी होगा लो क्वालिटी होगा। बट आप किसी को कोई फ़ोटो भेजना चाहते हैं, इमेज भेजना चाहते हैं और अच्छी क्वालिटी में भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ से बेस्ट क्वालिटी पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद जो आपका फ़ोटो जाएगा वो बेस्ट क्वालिटी में जाएगा, अच्छा क्वालिटी में जाएगा। अगर आप इस, इस बेस्ट क्वालिटी से भी और ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी में भेजना चाहते हैं, बिल्कुल ओरिजिनल के जैसा फ़ोटो भेजना चाहते हैं, तो इसके लिए और एक ट्रिक है जो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए इसके लिए मैं इसे यहाँ से बैक कर लेता हूँ और बैक करने के बाद यहाँ से होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ और होम स्क्रीन पे आने के बाद चलिए मैं अपने यहाँ से फ़ोटो को ओपन कर लेता हूँ। फ़ोटो को ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए ये एक फ़ोटो है और इसे मैं भेजना चाहता हूँ, ये जैसा दिख रहा है वैसा ही भेजना चाहता हूँ। तो इसके लिए यहाँ से ये आई बटन है, आई बटन पे यहाँ से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देख लीजिए दोस्तों यहाँ इस फ़ोटो का क्या नाम है। इस फ़ोटो का नाम है के एम और ये लास्ट में लिखा हुआ है एक सौ इक्यासी और एक सौ छियालीस, देख सकते हैं दोस्तों इसके लास्ट में एक सौ इक्यासी एक सौ छियालीस लिखा हुआ है। बस मैंने यही देखना था और बैक कर लिया। अब इसका क्या मतलब है चलिए मैं आपको WhatsApp में दिखाता हूँ। इसके बाद मैंने WhatsApp को फिर से यहाँ से ओपन कर लिया दोस्तों। चलिए तो मैं यहाँ से WhatsApp को ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद मैंने इसे यहाँ से मैंने इसे यहाँ से ओपन कर लिया। और ओपन करने के बाद क्या होता है, जब आप किसी को फ़ोटो भेजते हो तो यहाँ से ओपन इसे क्या टच करते हो और टच करने के बाद आप गैलरी को टच करते हो। लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा आप गैलरी को टच नहीं करें, यहाँ से जो ये डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है आप इस डॉक्यूमेंट को टच करें। तो चलिए मैंने डॉक्यूमेंट को यहाँ से टच कर लिया और टच करने के बाद आप यहाँ से उसे फ़ोटो भेज सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मैंने इसे यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद देखिए ये फ़ोटो यहाँ पे आ गया। और देखिए ये वाला फ़ोटो है, इसे यहाँ छोटा फ़ोटो भी दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे एक सौ इक्यासी, एक सौ छियालीस है, तो आप कंफर्म हो गए कि वही फ़ोटो है। और हम इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट करने के बाद जब इसे हम सेंड करेंगे तो ये पीएनजी में जाएगा और बिल्कुल ओरिजिनल फ़ोटो जाएगा। और ये फ़ोटो जब हम दूसरे व्हाट्सएप में ओपन करेंगे तो जैसा इस फ़ोटो में है वैसा ही वहाँ पे भी दिखेगा, इसमें कोई कटौती नहीं होगा और फ़ोटो नहीं ख़राब होगा, बिल्कुल सेम टू सेम जाएगा। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। तो ये, ये फ़ोटो को एक बार आपने देख लीजिए कि ये कैसा फ़ोटो है, यहाँ पे एक बार आप देख लीजिए, ये इस टाइप का दिख रहा है। और मैं अब दूसरे व्हाट्सएप में दिखाता हूँ कि ये सेम टू सेम फ़ोटो है या नहीं। तो चलिए मैं इसे यहाँ से बैक कर लेता हूँ और बैक करने के बाद देखिए ये दूसरा व्हाट्सएप में मैंने मैसेज भेजा हूँ फ़ोटो। तो चलिए यहाँ पे आ गया है और देखिए यहाँ पे ये फ़ोटो आया हुआ है और ये जो है पीएनजी में फ़ोटो आता है, आप देख सकते हैं। और ये जो पीएनजी का फ़ोटो होता है बिल्कुल जेपीजी फाइल है और ये बिल्कुल सेम टू सेम होता है। तो चलिए मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ और डाउनलोड करने के बाद ये फ़ोटो डाउनलोड हो गया और मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद जो ये दोस्तों देखिए फ़ोटो का क्वालिटी सेम टू सेम है, लेकिन अगर आपने व्हाट्सएप से गैलरी में जाके फ़ोटो चूज करते हैं और आप जब किसी को फ़ोटो भेजते हैं तो फ़ोटो का क्वालिटी आप देख लेंगे कि वो सेम नहीं होता, वो थोड़ा सा डाउन हो जाता है। सो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दें और मैं आपको व्हाट्सएप का दूसरा ट्रिक बताता हूँ। तो व्हाट्सएप का दूसरा ट्रिक ये है दोस्तों, जैसे आप किसी को भी वॉइस मैसेज भेजते हैं तो यहाँ से क्या करते हैं, जैसे ये वॉइस मैसेज भेजना है तो यहाँ से मैंने टच कर दिया और इसे ये रिकॉर्ड होता रहा। लेकिन अब मैं इस रिकॉर्ड को सुनना चाहता हूँ तो यहाँ पे सुनने का कोई भी ऑप्शन नहीं है, आप देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊँगा जो व्हाट्सएप ने न्यू अपडेट दिया है, तो आप वॉइस को सुन सकते हैं। तो इसको सुनने के लिए क्या करेंगे, मैं इसे यहाँ से कैंसिल नहीं करूँगा, ये जो बैक बटन है एक बार मैं इसे यहाँ से बैक कर लूँगा। तो चलिए मैंने बैक कर लिया और बैक करने के बाद मैं इसे व्हाट्सएप को, इसी व्हाट्सएप को फिर से ओपन करूँगा। तो देखिए जो ये रिकॉर्ड हुआ है ये यहाँ पे है और ये अभी मैं सुन सकता हूँ। और फिर मुझे अच्छा लगेगा कि ये सही है तो फिर मैं भेजूँगा और नहीं अच्छा लगेगा तो नहीं भेजूँगा। तो चलिए मैं आपको इसे ओपन करके सुनाता हूँ। कोई भी ऑप्शन नहीं है, आप देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जो व्हाट्सएप ने न्यू अपडेट दिया है। तो आप तो दोस्तों आपने सुन लिया, इस तरह से आप अपने जो वॉइस रिकॉर्ड को है आप सुन सकते हैं और इसके बाद सेंड कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं इसे सेंड कर देता हूं और इसमें एक आपको और बोनस ट्रिक बताता हूं कि इस वॉइस रिकॉर्ड को भेजने के बाद आप ये देख सकते हैं दस सेकेंड का है। और चलिए मैं इसे यहाँ से सेंड कर देता हूँ। और सेंड करने के बाद क्या होता है, देखिए जो मेरा दूसरा व्हाट्सएप है यहाँ पे आ गया है और ये दस सेकेंड का है और इसे मैंने अभी यहाँ से टच कर लेता हूँ। तो चलिए मैंने इस व्हाट्सएप को यहाँ से टच कर लिया और देखिए यहाँ पे वॉइस मैसेज आ चुका है। अब इस वॉइस मैसेज को अगर ये 10 सेकंड का है और मुझे इसे 5 सेकंड में ही सुनना है तो आप सुन सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ से प्ले बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ देखिए एक गुना लिखा है।
रिकॉर्डिंग से ये रिकॉर्डिंग कर रहा है। लेकिन अब मैं इस रिकॉर्डिंग को सुनना चाहता हूँ तो यहाँ पे सुनने का कोई भी ऑप्शन नहीं है, आप देख सकते हैं।
अगर आप इसे तो आप आपने देख लिया यहाँ जो एक गुना डेढ़ गुना लिखा है, अगर आप इसने दो गुना कर दिया तो ये 10 सेकंड का वीडियो मात्र 5 सेकंड में दिखाएगा। आप इसे जितना मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जैसे ये एक लिखा है तो वो नॉर्मल है, अगर आपने इसे डेढ़ गुना कर दिया तो 10 सेकंड का वीडियो वो साढ़े सात सेकंड में दिखा देगा और टू सेकंड कर टू गुना कर दिए तो जितना सेकंड का वो वॉइस है, जितना मिनट का है, उससे वो आधे समय में आपको पूरा वॉइस सुना देगा और आप इजीली से सुन पाएंगे। तो चलिए मैं आपको एक बार इसे प्ले करके दिखाता हूँ।
लेकिन मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जो व्हाट्सएप ने new update दिया है, आप वॉइस को सुन सकते हैं। इसको सुनने के लिए क्या करेंगे?
तो दोस्तों इस तरह से आप अपने वॉइस मैसेज को जल्दीबाजी में मतलब कम समय में सुन सकते हैं और पूरा बात समझ भी सकते हैं। सो प्लीज़ दोस्तों आपको video अगर अच्छी लगे तो एक लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। ये व्हाट्सएप ने नया अपडेट दिया था और मैंने लगा कि आपको बताना चाहिए तो मैंने बता दिया है। सो अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे यूजफुल ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।